पीथमपुर औद्योगिक क्षेत्र में आज मुख्यमंत्री ने करोड़ों रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। साथ ही साथ एक जिला एक उत्पाद योजना का भी शुभारंभ किया गया।
राज्य स्तरीय रोजगार मेले के साथ करीब पंद्रह जिलों के मुख्य उत्पादों के उत्पादक शामिल हुए। करीब दस करोड़ की लागत से बनाया गया महाराणा प्रताप बस स्टैंड का लोकार्पण किया गया। वहीं महाराणा प्रताप की मूर्ति का अनावरण भी किया। मुख्यमंत्री के इस राज्य स्तरीय रोजगार मेला एवं महाराणा प्रताप बस स्टैंड का लोकार्पण कार्यक्रम में हजारों की संख्या में श्रमिक और जनप्रतिनिधियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। वहीं इस कड़ी में नगरपालिका पीथमपुर द्वारा करीब पैंतालीस करोड़ के अलग अलग विकास कार्य का भी ई लोकार्पण और भूमि पूजन किया गया। पीथमपुर से संजय सोनगरा की रिपोर्ट।
के लिए और इस पीथमपुर औद्योगिक शहर के लिए एक गौरवशाली पल है कि आज हमारे बीच में इस रोजगार दिवस के उपलक्ष्य में मध्यप्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान पीथमपुर आए और आज उन्होंने पीथमपुर में एक इतिहास, जिसे कहते हैं कि ये औद्योगिक क्षेत्र उनके नेतृत्व में देश और दुनिया में विकसित है और आगे बढ़ रहा है, उसी को देखते हुए उन्होंने एक हज़ार करोड़ के निवेश की विकास की आधारशिला रखी, जिससे कि पीथमपुर के युवाओं के अलावा मध्यप्रदेश के युवाओं को आज रोजगार दिवस के उपलक्ष्य में करीब प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दो लाख युवाओं को रोजगार मिलेगा। उसी प्रकार आज नगर पालिका पीथमपुर ने महाराणा प्रताप बस टर्मिनल, जिसकी लागत दस करोड़ है, उसी के साथ हमारे महापुरुष महाराणा प्रताप की प्रतिमा का अनावरण किया। इसी प्रकार हिंदू पुरोधा छत्रपति शिवाजी पार्क का और शिवाजी प्रतिमा का भी उन्होंने लोकार्पण किया। इस प्रकार से माननीय मुख्यमंत्री जी के कर कमलों द्वारा पीथमपुर नगर पालिका के पैंतालीस करोड़ के कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। इस प्रकार से आज मध्यप्रदेश का जो बस टर्मिनल देख रहे हैं, ये देश को जोड़ने वाला टर्मिनल है, क्योंकि पीथमपुर औद्योगिक क्षेत्र में कई राज्यों के लोग निवास करते हैं और माइग्रेट लेबर का आना जाना अन्य राज्यों से लगा रहता है, इसलिए ये अत्याधुनिक bus terminal Maharana Pratap bus terminal Pithampur की एक बहुत बड़ी उपलब्धि जो माननीय मुख्यमंत्री जी के आशीर्वाद से पीथमपुर को मिली। और जो अन्य सौगात है, जिसे एस डी एम कार्यालय की जो पोस्ट है एस डी एम की, वो भी उन्होंने स्वीकृत कर दी। Girls C M Rise higher secondary school भी उन्होंने स्वीकृत किया और एलिवेटेड ब्रिज जो आइसर चौराहे पे बनना था वो भी उन्होंने घोषणा की है। इसके अलावा एक रेलवे ओवर ब्रिज की भी उन्होंने आज जो घोषणा की है, तो हमारी क्षेत्र की विधायक नीना वर्मा जी ने आज जो भी मांग पीथमपुर के विकास के लिए उनके समक्ष रखी, उन्होंने जो पीथमपुर के प्रति माननीय मुख्यमंत्री जी का जो अपार स्नेह है उसको देखते हुए सारी मांगे स्वीकृत कर दी।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।